अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जरूर सब्सक्राइब कर लें साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके और दवाई की पूरी जानकारी के लिए कृपया पूरा वीडियो देख तो आए हम ओराल एल टब्लेट के बारे में बात करते हैं यह फाइजर कंपनी द्वारा निर्मित है और एथिनिल एस्ट्राडियोल और लेवो नोर्गेस्ट्रेल इस दवा का घटक है ओराल एल टब्लेट गर्ब नरोधक यानि गर्भावस्ता को रोकने के लिए और अनिय और आल एल टब्लेट एक प्रकार की गर्भन रोधक गोली है इसका इस्तमाल प्रेग्नेंसी ना हो इसलिए किया जाता है महलाओं को इस दवा का सिवन प्रियेट के शुरुआती दिनों में नहीं करने की सलहाद दी जाती है और यदि इस दवा का सिवन करना भूल जाती है तो जरूरी है कि जल्द से जल्द डॉक्टरी सलहा ले इस दवा का एक भी डोज मिस्ट करना नहीं होता है मिस्ट डोज ना हो इसके लिए आपको अथिरिक्त कांट्रासेप्शन की दवा रखनी होती है इस दवा का सिवन चाहे तो खाने के साथ या बिना भोजन के सिर्फ पानी के साथ ले सकते हैं लेकिन शरीर के लिए खाने के बाद यदि इसका सिवन करेंगे तो काफी फायदा पहुचाएगा और इस नमक संबंधी परिशानी भी नहीं होगी लेकिन यह जरूरी होता है कि पहले डॉक्टरी सलहा लीजाए उसके बाद ही दवा का सिवन शुर जादा मातरा में सिवन करें दवा के सिवन को लेकर रियक्शन होता है या फिर इस्तिती और गंभीर होती है तो जल्द से जल्द एमरजनसी ट्रीटमेट करवाना चाहिए वहीं सबसे जरूरी है कि दवा का सिवन डॉक्टर से पूश कर और दवा को शोड़ने संबंधी नि में चलना उल्टी और थकान कमजोरी ब्रेस्ट पेन या नर्म होना या डायरिया और स्ट्रोक या फिर ब्लड क्लोट सिर चक्राना डप्रेशन सिर दर्द फ्लू जैसे लक्षन या होट चहरे और जीब हाथ तलवे का सुझना या सांस लेने में तकलीफ और निगलने में त अकलीफ जैसे साइड इफेक्ट होते हैं और तुरंत ही समापत नहीं होते हैं तो आप डॉक्टर से तुरंत परामर्श करें और साथ ही अगर इसमें मिले घटकों से किसे अलर्जी है तो भी इस दवा का प्रयोग ना करें और इसके अलावा अबनॉर्मल वजाइनल ब्लीडिंग या ब्रेस्ट कैंसर स्ट्रोक या हार्ट या ब्लड वेसल्स डिसॉर्डर और एस्ट्रोजन जैसे कुछ बिमारी या लीवर डिजिस जैसे मरीज हैं तो भी इस दवा को ना लें या फिर डॉक्टर से परामर्श जरूर करें साथी गर्बती महलाओं को और इस्तनपान वाली महलाओं को इस दवा का सिवन करने की सला नहीं दी जाती है यदि महला गर्बती है या फिर प्रेग्नेंसी की प्लानिंग कर रही है तब भी यह दवा नहीं दी जाती है यदि आप इस दवा का सिवन करते हैं तो गर्बती हो ने वाली हैं तो जरूरी है कि डॉक्टरी सला लें इस दवा के मासिक धर्म पर इफेक्ट जैसे इस दवा का सिवन करने से हो सकता है कि महलाओं का पिरियड साइकल गरबड़ा जाए वहीं कभी कम तो कभी हेवी ब्लीडिंग की शिकायत हो सकती है दवा का सिवन करने के पांच सिटी से संबंदध परेशानी हो सकती है साथ ही यदि कोई लंभे समय तक इस दवा का इस्तमाल करता है तो संभावनाए रहती है कि इंफेक्शन का खत्रा बढ़ जाए कि इसके अलावा लंबे समय तक दवा के सिवन किया जाय तो डिप्रेशन से पीडिद हो सकते हैं या फ इस सरह से ओराल एल टेबलेट डॉक्टर द्वारा लिखी जाने वाली दवा है। इसकी उचित खुराक मरीश की उम्रलिंग और उसके स्वासा संबंधी पिछली समस्याओं पर निर्भर करती है। इसकी खुराक मरीश की परिशानी और दवा लेने के तरीके पर निर्भर करती है। यह जानकारी विस्तार से खुराक के बारे में डॉक्टर से सलहा जरूर करें। यह अधिकतर मामलों में दी जाने वाली ओराल एल टेबलेट की खुराक होती है। हर रोगी और उनका मामला अलग हो सकता है। इसलिए रोग दवाई दने के तरीके रोगी की आयू, रोगी कचकिसा, इतिहास और अन्यकारकों के आधार पर ओराल एल टेबलेट की खुराक भी अलग हो सकती है। इस तरह से ओवराल एल टेबलेट का इस्तमाल गर्भ निरोधक दवा तीन साल तक गर्भवस्था को रोकने के लिए और असुरक्षित यौन संबंध के 72 घंटों के भीतर गर्भवस्था की रोक्थाम के लिए और गर्भवस्था की रोक्थाम के लिए और रजो निवरित् को कम करना या रोकना साथ ही मासिक धर्म में सामानिय से ज्यादा रक्तुसरा होने पर और मासिक धर्म में होने वाली समस्याओं में इनके लक्षणों में इसका इस्तमाल किया जाता है और यह एक गर्भ नरोधक गोली है जो गर्भाशे में निशेचित अंडे को जमने से रोक तो इस टे नियुक है चेज़ के साथ तो एह चाइवे से समक्रमित ह5000 अजया है और दोफेुशाथेशन रचाहशन गोशार। तो यह तो इस चोय स्ववा बिवि करेंप ना करें तो इस त्वा आएट से सकतंत मेरने से मिधर करते हैं तो शरीर में दवा के खतरनाक इस तर हो सकते हैं और यदि आप मौके पर गोली लेने से चूक गई हैं तो जितनी जल्दी हो सके इसका उप्यो करने का प्रयास करें हाला कि अगर समय आपकी अगली खुराक के करीब है तो बस दवा छोड़ दें ऐसे मामलों में डबल खुराक ना लेने का प्रयास करें साथ ही खाली पेट यह दवा नहीं लेनी चाहिए इस दवा को भोजन के साथ ही लेना चाहिए यदि और आल टेबलेट के लेने के 3-4 घंटे के भीतर उल्टी कर देते हैं तो इसे मिस्ड़ खुराक माना जाता है तो आपको एक और खुराक लेना चाहिए जैसे ही आप अच्छी तरह से महसूस करते हैं तो फैन इस तरह से और आल टेबलेट की जानकारी यहीं पूरी होती है और आशा करती हूं कि इसकी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी तो प्लीज चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके धन्यवाद